So hello everyone, welcome back to SSC crackers. तो गाइज अभी हम लोग का जो शिफ्ट वन हुआ है उसके मैथ्स का जो भी क्वेश्चन आया आपका, तो टोटल अभी तक लगभग 20 क्वेश्चन हम लोग के पास आ चुके हैं। तो इनका हम लोग एनालिसिस एक बार करके देख लेते हैं। तो हो सकता है कि इसमें क्वेश्चन कुछ डिफरेंट भी हो, उसका डेटा अलग हो, क्योंकि अभी तक जो स्टूडेंट्स ने दिया है उन्हीं क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो कोई ये ऑथेंटिक नहीं है, लेकिन फिर भी आप एक बार इसको देख लीजिए ताकि एक आइडिया लगे कि जो भी हमने किया था क्वेश्चन बिल्कुल डिट्टो कॉपी वही क्वेश्चन आ रहा है। जितना भी आपका प्रीवियस ईयर था सब वही रिपीट क्वेश्चन हो रहा है आपका। तो चलिए इसको हम लोग एक बार देख लेते हैं कि आपका क्वेश्चन आया क्या क्या है आज। तो पहला क्वेश्चन अगर देखें आप, तो ये भी आपका पता नहीं कितनी बार ये किया जा चुका है। A plus B plus C आपका दे रखा है 18, A B plus B C plus C A is equal to दे रखा है आपका 107। तो आपको बताना है कि A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का वैल्यू क्या होगा। ये हम लोग क्लास में कम से कम ऐसा 15 क्वेश्चन किए होंगे। तो आप देखिए, तो सिंपल इसका फॉर्मूला होता है क्या, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equal to होता है आपका A plus B plus C into A plus B plus C का whole square minus three A B plus B C plus C A. ठीक है, चलिए इसमें बिठा दीजिए आप। तो A plus B plus C कितना है आपका 18, A plus B plus C का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा 18 का square 364 minus three times A B plus B C plus C, यानी इसको 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको कितना हो जाएगा 321, यानी कि ये हो जाएगा कितना आपका 18 इंटू इन दोनों का गैप कितने का हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 43 का, ये हो जाएगा आपका कितना 774। ठीक है, समझे बात को। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक रेक्टेंगल है जिसका डायगोनल है 15 सेंटीमीटर, एक साइड दे रखा है 12 सेंटीमीटर, तो आपको बताना है कि इसका एरिया क्या होगा। तो रेक्टेंगल का एरिया होता क्या है, एल इंटू बी, यही होता है ना। आपको डायगोनल दे रखा है, लेंथ दे रखा है, ब्रेड्थ बताना है, तो ये कितना हो जाएगा। आप यहाँ पे 90 डिग्री बनाइएगा तो ये किसका ट्रिपलेट है, 9, 12 और 15 का, यानी कि लेंथ कितना 12, ब्रेड्थ कितना 9, यानी कि एरिया कितना हो जाएगा 108 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। थर्ड क्वेश्चन है आपका कि एक सर्कल है, इसमें दो कॉर्ड है, ये हो गया ए बी और ये हो गया सी डी। इसके बाद आपका दे रखा है कि ये मान लीजिए कि पी पॉइंट है, तो पी सी का वैल्यू कितना है 4 है, डी पी का वैल्यू कितना है तो ये है आपका 9, और बी पी का वैल्यू दे रखा है 6, तो आपको ए पी का वैल्यू क्या होगा यही बताना है। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन भी हम लोग क्लास में बहुत सारा किए थे। तो इसमें सिंपल सा आपका फॉर्मूला होता है कि 6 इसका इसका मल्टीप्लिकेशन और इसका इसका, इन दोनों का प्रोडक्ट क्या होता है इक्वल होता है, यानी कि six into x is equal to nine into four, ये हो जाएगा आपका x is equal to thirty six by six, यानी कि 6 सेंटीमीटर आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ गए बात को, इजी क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला आपका दे रखा है कि कोई दो पर्सन है ए और बी, इन दोनों के एज का रेशियो दे रखा है थ्री इज टू टू का, और इन दोनों के बीच में जो गैप है एज का वो कितना है, ये है आपका ट्वेंटी फोर ईयर्स, ठीक है। ये दोनों ट्वेंटी फोर ईयर्स के एज का गैप है इन दोनों के बीच का। तो आपको बताना है कि ए का एज अभी के थर्टी सेवन ईयर्स के बाद कितना होगा, यानी कि अभी एज का जितना, ए का जितना एज है उससे थर्टी सेवन ईयर्स के बाद उसका एज कितना होगा। तो सिंपल सी बात है, इन दोनों के बीच का गैप कितने का है, बीच का गैप वन का है, वन का वैल्यू कितना ट्वेंटी फोर का, ए का एज कितना है अभी थ्री, यानी कि थ्री का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका सेवेंटी टू। तो आपको थर्टी सेवन ईयर्स के बाद का बताना है, यानी कि इसमें थर्टी सेवन ऐड कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका वन जीरो नाइन ईयर्स का आपका ए हो जाएगा, यानी कि आपका एक सौ नौ ईयर्स इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि एक्स इज टू वाई दे रखा है आपका कितना five is to seven, Y is to Z दे रखा है कितना एट इज टू नाइन, और आपका टोटल अमाउंट दे रखा है सिक्सटी थ्री हंड्रेड। तो आपको बताना है कि वाई का शेयर कितना होगा, ठीक है। चलिए सिंपल सा रेशियो का क्वेश्चन है आपका, X is to Y is to Z कितना हो जाएगा। देखिए तो इन दोनों में वाई कॉमन है तो वाई को आप कर लीजिए इक्वेट, यहाँ पे एट से यहाँ पे सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका चालीस, आठ में सात से छप्पन और नौ में सात से करेंगे तो सिक्सटी थ्री। आपको बताना है कि वाई का शेयर क्या होगा। टोटल कितना है सिक्सटी थ्री हंड्रेड, वाई का शेयर कितना है फिफ्टी सिक्स का, टोटल कितना है तो साठ और चालीस हंड्रेड, एक सौ पचास और नौ वन फिफ्टी नाइन। आप इसको सॉल्व करेंगे जो भी आपका आंसर आएगा वो आपका वाई का शेयर हो जाएगा, ठीक है, समझे बात को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये आपका दे रखा है कि प्रिंसिपल किसी का है थर्टी फाइव हंड्रेड, अमाउंट हो जाता है सिंपल इंटरेस्ट पे कितना, ये होता है आपका फोर्टी फाइव हंड्रेड, रेट दे रखा है दस परसेंट का, तो आपको बताना है कि टाइम कितना होगा, ठीक है। सिंपल सा फॉर्मूला आपका होता है कि अगर सिंपल इंटरेस्ट कितना है, अगर थर्टी फाइव हंड्रेड से फोर्टी फाइव हंड्रेड हो रहा है, यानी कि सिंपल इंटरेस्ट आपका है कितने का, हज़ार का, कितने पे थर्टी फाइव हंड्रेड पे, रेट कितने का है दस परसेंट का, टाइम हमको बताना है, डिवाइडेड बाई हंड्रेड करेंगे, डबल जीरो से डबल जीरो, एक जीरो से एक जीरो को काट देंगे, टी इज इक्वल टू आपका हो जाएगा हंड्रेड बाई थर्टी फाइव, काट दीजिए इसको तो ये हो जाएगा ट्वेंटी बाई सेवन ईयर्स आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला आपका एक दे रखा था कि दो सौ सोलह रुपए में बेचते हैं तो दस परसेंट का उसको लॉस होता है, तो आपको बताना था कि सीपी क्या होगा। सिंपल सी बात है, अगर दो सौ सोलह पे बेचने पे दस परसेंट का लॉस हो रहा है, सीपी आपको बताना है, यानी कि नब्बे परसेंट का वैल्यू कितना है दो सौ सोलह, हंड्रेड परसेंट का आपको वैल्यू बताना है, यानी कि two one six divided by ninety into hundred, zero से जीरो को काट दीजिए, नौ से कटेगा ये, बिल्कुल कटेगा, कितने बार में ट्वेंटी फोर टाइम्स में, यानी कि आपका दो सौ चालीस रुपये आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ गए, आसान क्वेश्चन था ये भी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
अगला आपका x minus two y is equal to three, x y is equal to five, तो आपको बताना था कि x square minus four y square का वैल्यू क्या होगा। ठीक है, चलिए जल्दी से सॉल्व कीजिए इसको, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए सिंपल से इसमें लगाना क्या है, वैल्यू पुटिंग कीजिए। मैंने आपको हमेशा से बताया कि वैल्यू पुटिंग आपका सबसे बेस्ट होता है। तो x को 5 और y को अगर 1 रखते हैं तो ये वेरीफाई हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे देख लीजिए 5 माइनस टू यानी कि 3, यहाँ पे भी ये सही है। तो x square आपको बताना है, तो x square कितना 25 माइनस फोर वाई स्क्वायर यानी कितना 4, ये हो जाएगा आपका 21, करेक्ट हो जाएगा इसका। ठीक है, चलिए आगे बढ़े हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा है कि cos x cos theta plus sine theta divided by cos theta minus sine theta is equal to कितना है 8। तो आपको बताना है कि कॉट थीटा का वैल्यू क्या होगा। ठीक है, चलिए सेम ऐसा ही क्वेश्चन एक आया था आपके प्रीवियस ईयर में, तो मैंने आपको बताया था कि इसमें कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे तो आपका इजीली सॉल्व हो जाएगा, है ना। तो आप लगा दीजिए इसमें, ऊपर में सम करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका टू कॉस थीटा, नीचे में दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका टू साइन थीटा, इसका वैल्यू इधर कितना हो जाएगा एट बाई वन इसको मान लीजिए, तो ऊपर में आपका हो जाएगा कितना नाइन, नीचे में कितना हो जाएगा सेवन, दो से दो कटेगा, आपको कॉट थीटा ही बताना है। तो आपका कॉस बाई साइन कितना होता है कॉट, यानी कि आपका कॉट थीटा का वैल्यू सिंपली आ गया नाइन बाई सेवन। समझे बात को, बहुत आसान क्वेश्चन था, समझ में आया होगा आई थिंक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला आपका कि cos x minus y is equal to root three by two, sine x plus y is equal to one by root two, तो आपको बताना है कि x का वैल्यू क्या होगा। ठीक है, सिंपल सा बात देखिए, cos root three by two कब होता है थर्टी डिग्री पे, यानी कि x माइनस वाई का वैल्यू कितना हो गया thirty, sine one by root two कब होता है फोर्टी फाइव पे, यानी कि x प्लस वाई कितना हो गया फोर्टी फाइव डिग्री। आपको x बताना है, दोनों को ऐड कर दीजिए, टू एक्स का वैल्यू हो गया कितना सेवेंटी फाइव डिग्री, x का वैल्यू हो गया आपका सेवेंटी फाइव बाई टू यानी कि थर्टी सेवन पॉइंट फाइव डिग्री हो जाएगा। ठीक है, समझे बात को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये एकदम लल्लू पल्लू क्वेश्चन है, एक सर्कल दे रखा है, इसमें आपका सेंटर पे एंगल बन रहा है कितना 108 डिग्री का, तो आपको बताना था कि इसके सरकमफ्रेंस पे कितना एंगल ये बनाएगा, ये x डिग्री कितना होगा। सिंपल सा मैंने आपको बताया था कि जितना भी वो सेंटर पे बनाता है उसका यहाँ पे आधा बनता है, यानी कि 108 का आधा होगा तो कितना हो जाएगा ये आपका 54 डिग्री। देख रहे हैं कितना आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल ये सब क्वेश्चन किया हुआ है आपके क्लास में, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका अगला क्वेश्चन दे रखा है कि एसपी दे रखा है आपको 72,000, प्रॉफिट दे रखा है आपको 25% का, तो आपको बताना है कि अगर हमको 30% का प्रॉफिट कमाना है तो इसका एसपी कितना होना चाहिए। तो सिंपल सी बात है कि अगर 25% प्रॉफिट पे इतना हो रहा है, यानी कि ये कितने का वैल्यू है, ये आपका 125% का वैल्यू है इतना, तो आपको बताना है कि 130% का वैल्यू क्या होगा। तो ये आपका सिंपल हो जाएगा बहत्तर हज़ार divided by one twenty five into one thirty. तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका ये इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, 125 से इसको काटेंगे तो कितने बार में जाएगा आपका, हम्म, 25 से ये जाएगा 5 बार में, ये जाएगा 4 बार में, 5 से ये जाएगा 2 बार में, तो ये आपका कितना हो जाएगा 72 इंटू एट इंटू वन थर्टी। आप इसको जो भी आएगा सॉल्व कीजिए, आपका ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अभी आपको आंसर से मतलब नहीं है, ये देखिए क्वेश्चन पूछ क्या रहा है और कैसा पूछ रहा है, तो बहुत ईजी क्वेश्चन पूछ रहा है। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन आपका बहुत आसान था, ये भी आपका क्लास में किया हुआ क्वेश्चन कि a plus B plus C is equal to two दे रखा है, one by A plus one by B plus one by C is equal to zero दे रखा है, तो आपको बताना है कि A square plus B square plus C square is equal to what. ठीक है, सिंपल सा इसमें लगा दीजिए, आपका इसका एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, ऊपर में आपका आएगा A B plus B C sorry plus C A is equal to, नीचे से ये मल्टीप्लाई जीरो में होगा तो कितना हो जाएगा zero, A B plus B C plus C A zero है, A plus B plus C आपका टू है, A square plus B square plus C square आपका कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका टू का स्क्वायर इज इक्वल टू, इसको मान लीजिए कि एक्स, तो x plus two into zero, तो एक्स कितना हो गया आपका फोर, आपका यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत आसान क्वेश्चन है। चलिए अगला देखते हैं। आपको बोल रहा है कि एमपी जो है ये 15% अप किया गया है। ठीक है, 15% ज्यादा हम किसी को मार्क कर रहे हैं कॉस्ट प्राइस से। उसके बाद डिस्काउंट दे दे रहे हैं हम कितने का, 20% का, तो आपको बताना है कि प्रॉफिट या लॉस परसेंट क्या होगा। ठीक है, सिंपल सा है, हमने क्लास में किया था कि जो भी होता है इसमें क्या करते हैं हम लोग, सक्सेसिव लगा देते हैं। तो मार्क प्राइस कितना बढ़ा रहे हैं 15, डिस्काउंट कितने का, यानी कि हो जाएगा नेगेटिव में माइनस फिफ्टीन इंटू ट्वेंटी बाई हंड्रेड, तो आपका कितने का लॉस हो जाएगा, सिंपल सी बात है, ये कितना आ जाएगा माइनस फाइव माइनस बीस से काटेंगे तो पाँच बार में, ये पाँच से जाएगा तीन बार में, यानी कि थ्री आपका माइनस एट परसेंट, यानी कि लॉस कितने का हो रहा है, लॉस हो रहा है आपका आठ परसेंट का। ठीक है, समझे बात को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो एक दिया था आपका कि x plus one by x is equal to six, तो आपको बताना था कि x four plus one by x four का वैल्यू क्या होगा। अब देखिए इसमें, इस क्वेश्चन में मैंने बहुत कॉन्ट्राडिक्शन देखा, कहीं पे आपका सिक्स दे रखा था, कहीं पे आपका टू दे रखा था, तो मुझे तो टू पे ही ज़्यादा लगा क्योंकि ऐसा पूछ देते हैं बार बार। तो अगर x plus one by x is equal to अगर टू दे रखा है तो सिंपली आपका इसमें क्या था कि x is equal to आपका वन हो जाएगा। तो जैसे ही आपका x is equal to one आएगा तो ये भी आपका कितना हो जाएगा one plus one that is equal to two. और अगर x plus one by x is equal to अगर सिक्स दे रखा है तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा x square plus one by x square is equal to क्या हो जाएगा छः का स्क्वायर छत्तीस माइनस दो यानी कि थर्टी फोर, और x four plus One by x four is equal to क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका थर्टी फोर का स्क्वायर माइनस टू, जो भी आता है आपका इसको सॉल्व कर लेंगे, आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन आपका दे रखा था, ये भी previous year ditto copy repeat हुआ है। एक सर्कल है, उसका कॉर्ड जो है उसका लेंथ दे रखा है आपको चौबीस, इसका सेंटर सॉरी रेडियस जो है ये आपका दे रखा है पंद्रह। तो आपको बताना था कि सेंटर से कॉर्ड के बीच का लेंथ क्या होगा। तो आपको पता है कि सेंटर से जो कॉर्ड पे जाता है वो परपेंडिकुलर जाता है और इसको क्या करता है, दो भाग में इसको बांट देता है। तो अगर ये बारह है, ये पंद्रह है, तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका नाइन सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इसका लेंथ क्या हो जाएगा आपका, सिंपली नाइन सेंटीमीटर, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ गए बात को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। एक क्वेश्चन आपका दे रखा था, बहुत आसान क्वेश्चन, पता नहीं ये पूछा भी है या नहीं क्योंकि हद से ज़्यादा आसान क्वेश्चन है कि पंद्रह लोग जो हैं किसी काम को दस दिन में कर रहे हैं, तो आपको बताना है कि अगर बीस लोग करें तो इसको कितने दिन में करेंगे। तो सिंपल सी बात है, आपका टोटल वर्क कितना हो गया फिफ्टीन इंटू टेन, और आपको कितने लोगों को उसे कराना है, बीस लोगों से, यानी कि ये कितना हो जाएगा आपका फिफ्टीन बाई टू आपका यही करेक्ट हो जाएगा, यानी कि फिफ्टीन बाई टू यानी कि सेवन पॉइंट फाइव डेज में आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। ठीक, चलिए एक लास्ट क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए। ये पूछा है कि कोई इंसान जो है वो इक्वल डिस्टेंस को ट्रेवल कर रहा है तीन पार्ट में, इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है तीन पार्ट में, इस तरह से कि जो पहला पार्ट है उसको वो कवर कर रहा है कैसे, टेन किलोमीटर पर आवर के स्पीड से, सेकंड को कवर कर रहा है ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर के स्पीड से, और थर्ड पार्ट को कवर कर रहा है वो थर्टी किलोमीटर पर आवर के स्पीड से। तो आपको बताना है कि इसका एवरेज स्पीड क्या होगा। सिंपल सी बात है, अगर इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, एवरेज स्पीड बताना है, तो आप क्या कीजिए कि इक्वल डिस्टेंस में मतलब कि ऐसा डिस्टेंस मानिए कि जो तीनों से डिविजिबल हो जाए। तो क्या होगा, इसका एलसीएम लेंगे तो सिक्सटी किलोमीटर हो जाएगा। चलिए टोटल आपका एवरेज स्पीड कितना हो जाएगा, total distance upon total time. तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा आपका, सिक्सटी सिक्सटी तीन बार चल रहा है, यानी कि one eighty divided by sixty kilometre पर, सॉरी सिक्सटी किलोमीटर आपका चलेगा दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, तो कितना टाइम, छः घंटा। इसमें कितना लगेगा, तीन घंटा, इसमें कितना लगेगा, दो घंटा। तो टोटल टाइम कितना हो गया, छः तीन नौ और दो ग्यारह, यानी कि आपका एवरेज स्पीड कितने का हो जाएगा, one hundred eighty by eleven kilometre per hour का। ठीक है, समझ गए बात को। चलिए तो अभी तक यही आपको टोटल बीस क्वेश्चन मिला है। तो I hope आप लोग को ये करके थोड़ा कॉन्फिडेंस आया होगा, और जितने भी नेक्स्ट शिफ्ट वाले लोग होंगे वो इसको थोड़ा सा अच्छे से लेंगे और कॉन्फिडेंस के साथ जाएंगे कि हाँ जो भी आपने यहाँ पे किया है उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा आपका। ठीक है, तो अच्छे से एक बार शांत मन से जाइए, एग्जाम दीजिए और जो भी क्वेश्चन आता है उसको ग्रुप में ज़रूर बताइएगा। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.